Hi guys, welcome to Tummy Khush kitchen. आज हमने बनाई है ये winter स्पेशल तंदूरी चाय, वो भी घर पर। जी हाँ, ये हमने तंदूरी चाय बनाई है। बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और टेस्ट बहुत ज़्यादा अमेजिंग होता है इसका। मेक श्योर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ आप कोई भी बर्तन ले लें, भगोना या फ्राई पैन। उसमें मैंने यहाँ ऐड किया है 1 कप पानी। यहाँ मैं 2 कप चाय बना रही हूँ। उसके बाद मैंने थोड़ा सा अदरक कूट कर रखा था, वो मैंने इसमें ऐड किया है। 2 बड़ी इलायची, इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। दालचीनी और 2 छोटी इलायची। और यहाँ मैंने इस्तेमाल की है 2 बड़े चम्मच चाय पत्ती, क्योंकि यहाँ मैं कड़क चाय बना रही हूँ। आप चाहें तो चाय पत्ती की मात्रा कम कर सकते हैं। और इसको करना है अच्छे से बॉईल, और बॉईल हो जाए तो इसमें ऐड कर दीजिए दूध। दूध यहाँ मैंने 1.5 कप इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो प्योर दूध की चाय भी बना सकते हैं। और फिर इसको करना है अच्छे से बॉईल, और जब ये बॉईल हो जाए तब हमें इसमें एक और ट्विस्ट ऐड करना है। हमने आज ये चाय बनाई है शक्कर से। जी हाँ, ये मैंने शक्कर से चाय बनाई है। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है चाय में। आप चाहें तो सिंपल चाय भी शक्कर से बना सकते हैं, और अगर आपके पास ये नहीं है तो आप गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। पर याद रहे, आपको गुड़ या शक्कर सबसे लास्ट में डालनी है चाय में, पहले बिल्कुल भी नहीं डालनी है, वरना चाय फट जाती है। शक्कर की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप चाहें तो वहां से परचेज कर सकते हैं। अब चलिए करते हैं इसके tandoor tadka की तैयारी। तो यहाँ मैंने एक मिट्टी का बर्तन लिया है। आप चाहें सकोरा या फिर कटोरी या फिर कुछ भी ले सकते हैं मिट्टी का बर्तन। इसको हमें गरम करना है बहुत ही अच्छे से। तो यहाँ मैं गैस पर ही इसको गरम कर रही हूँ। आप गैस जला लें तेज गैस पर और इस मिट्टी के बर्तन को अच्छे से गरम करें। आपको इसको गरम करने में 10 से 15 मिनट का समय ज़रूर लगेगा, पर जब आप चाय पियेंगे ना तो आपको ये टाइम बिल्कुल भी ख़राब नहीं लगेगा। बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगती है ये चाय। आपको इसको चारों तरफ से गरम करना है। आप बार-बार इसको चारों तरफ से गरम करिए, अंदर की साइड से और ऊपर की साइड से ही भी, तभी tandoor की चाय बहुत अच्छी बनेगी। अगर ये बर्तन गरम नहीं होगा अच्छे से तो तड़का अच्छे से नहीं लगेगा और फिर वो tandoor वाला फ्लेवर ना आएगा नहीं। तो थोड़ी सी मेहनत तो बनती है अगर tandoor वाली चाय घर पर चाहिए।
और ये बर्तन गर्म होकर बिल्कुल रेडी है। यहाँ मैंने गैस बंद कर दी है और चिमटे की हेल्प से इसको हटा लिया है और एक बड़े बर्तन में मैं इसको रख दूंगी। ज़रूरी पॉइंट, आप दूसरी गैस पर चाय को वापस से गर्म कर लीजिए ताकि तड़का बहुत अच्छे से लगे। यहाँ मैंने चाय गर्म कर ली थी और अब इसी बर्तन के ऊपर चाय आप छान दीजिए। और आप देखिए अब ये तड़का लगना शुरू हो चुका है चाय का। और मैंने इसमें सारी की सारी चाय छान दी थी। और यहाँ गैस बिल्कुल बंद है, यहाँ आपको गैस ऑन नहीं करनी है क्योंकि ये बर्तन बहुत ज़्यादा गर्म है। धीरे धीरे कर कर जो ये बर्तन हमने गर्म किया था ना, इसमें उबाल आना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए, और ये हमारी चाय में तड़का इसी की वजह से लगता है। इसी वजह से मैंने कहा था ये बर्तन ना बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए। वाह, कितनी मज़ेदार लग रही है ये चाय। बस अब इस मिट्टी के बर्तन में जितनी चाय है बची कुछ ही वो उसमें से निकाल लीजिए और ये चाय में तड़का लगकर बिल्कुल रेडी है। अब आप इसको सर्व कर दीजिए मिट्टी के बर्तन में, जिसे कि बिल्कुल मार्केट स्टाइल लगे tandoor wali chai. खाना बनाना बहुत ज़्यादा आसान और इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा आपको ये tandoor wali chai कैसी लगी है। और मैंने इसको सर्व किया है Little hearts के साथ। आप चाहें तो समोसा या पकौड़ी या फिर पराठों के साथ भी इसको सर्व कर सकते हैं और इस चाय का लुत्फ़ उठा सकते हैं इन सर्दियों में। वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ लाइक शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।